Gillz Mentor के ऑफिशियल यूट्यूब चैनल पर मैं आप सबका welcome करता हूं और बहुत ही खास इंपॉर्टेंट एक न्यूज़ लेकर मैं आप सबके लिए आ चुका हूं। आप में से हज़ारों स्टूडेंट्स हर साल किसी न किसी भर्ती में पेपर देते हैं और पेपर देने के बाद में जब लगभग छः महीने साल भर किसी प्रोसेस को निकल जाता है और इस प्रोसेस के बाद में हमारे में से कुछ कैंडिडेट होते हैं वो सिलेक्ट हो जाते हैं, कुछ छोड़ देते हैं। छोड़ने का मतलब होता है कि उन्हें पता है कि हाँ मेरे मार्क्स अगर 45 है या 50 है, इनसे ऊपर वालों को उठा लिए मेरा नंबर नहीं आएगा। लेकिन ऐसा कभी कभार आपकी किस्मत जाग जाती है, आपके साथ ऐसा नहीं होने वाला है, क्योंकि एक डिपार्टमेंट के अंदर मैक्सिमम स्टूडेंट्स की अपॉइंटमेंट हो चुका था, लेकिन उसके बाद में आपकी किस्मत अच्छी मानूं या मैं हो सकता हूं कि आप भाग्यशाली हैं, आपके लिए एक वेटिंग लिस्ट जारी की गई है और वेटिंग लिस्ट में आपको एरिया अलॉट कर दिया गया। मैं आपको पूरी डिटेल दिखाऊंगा। अगर आप चाहते हैं कि आप तक किसी प्रकार से Gillz Mentor ब्रेकिंग न्यूज जैसे कि पेपर के संबंधित, सिलेबस के संबंधित, एग्जाम के संबंधित आप तक पहुंचती रहे तो आप इस चैनल को आज ही SBSCRIBE कर लें। SBSCRIBE करने के साथ में बेल आइकन को प्रेस करना बिल्कुल भी नहीं भूलना। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में व्हाट्सअप, Instagram, Telegram Group दे रखे हैं जिन्हें आप क्लिक करके ज्वाइन कर सकते हो और आप किसी भी प्रकार की कोई जानकारी चाहते हैं तो आप हमें मैसेज के द्वारा पूछ सकते हैं। तो मैं आपको लेके चलता हूं ऑफिशियली नोटिफिकेशन पर और वहां देखते हैं क्या है आप सबके लिए इंपॉर्टेंट जानकारी। ये एक नोटिफिकेशन रिलीज किया गया है Punjab and high court के द्वारा। इसमें क्लरिकल पेपर हुआ था। क्लरिकल पेपर के अंदर मैक्सिमम स्टूडेंट्स को ज्वाइनिंग मिल गई थी, लेकिन बहुत ही अच्छी न्यूज़ ये है कि वेटिंग लिस्ट जारी की गई है। देखो आप हैरानी होगी आपको देखकर कि मार्क्स देखिएगा रिटर्न के 40.5, यानी इसका मतलब है कि साढ़े चालीस नंबर के कैंडिडेट को डायरेक्ट अपॉइंटमेंट किया जा रहा है, स्टेशन अलॉट कर दिया गया है। और जनरल कैटेगरी के टोटल 23 कैंडिडेट्स हैं जिनकी किस्मत जाग गई है। और आपको क्या करना है कि ग्यारह चार दो हज़ार उन्नीस, ग्यारह चार दो हज़ार उन्नीस तक आपको रिपोर्ट करनी होगी। इसके लिए आपको क्या काम करना है, इसकी ऑफिशियली वेबसाइट पर आपको इसके में चेक करना होगा। और ये डिवीज़न आपको जो कंसर्न जो सेशन डिवीज़न अलॉट किए गए हैं वहाँ पर आपको इसकी फर्दर इंस्ट्रक्शंस आपको मिल जाएंगे। मैं आपको वेटिंग लिस्ट दिखा देता हूँ। टोटल आप अपना नाम देख सकते हैं। आप में से जो भी कैंडिडेट देख रहे हैं मैं आपको पर्सनली रिक्वेस्ट करूंगा कि आप जरूर शेयर करिएगा, क्योंकि आपके साथ भी कभी कभार ऐसा हो सकता है कि जैसे मैं एग्जांपल देना चाहूँगा आपके सामने, PSPCL ने क्लर्क का पेपर लिया था और उस पेपर के अंदर आप सबको पता है कि रिजल्ट कितने टाइम, 10 महीने के बाद में रिजल्ट आया था, फिर उसके बाद में काउंसलिंग हुई थी, अब आगे थोड़ी प्रोसीजर और भी पेंडिंग पड़ी है। तो ऐसा होता है, ऐसा क्यों होता है ये हमेशा क्वेश्चन खड़ा है। तो आपके सहयोग के साथ इन स्टूडेंट्स तक इन्फॉर्मेशन पहुंचाना आपकी जिम्मेदारी बनती है। हालांकि 3 दिन हो गए इस नोटिफिकेशन को आए हुए, लेकिन फिर भी कभी कभार ऐसा होता है कि उन बच्चों तक नहीं जानकारी पहुंचती। सरकारी नौकरी कौन नहीं चाहता। तो ये गाइस आप देख सकते हैं यहाँ पर नेम हो सकता है कि कोई ना कोई आपका रिलेटिव भी हो इसमें। टोटल नंबर ऑफ कैंडिडेट्स की बात कर, बात करते हैं कि यहाँ पर 23 है। 23 कैंडिडेट्स को यहाँ पर डायरेक्ट अपॉइंटमेंट दिया गया है। तो आप देख सकते हैं कि roll number, name, registration number, father name, date of birth, category and marks and particular जो इनको अलॉट किया गया डिवीजन या मैं कह सकता हूँ डिस्ट्रिक्ट है वो है। तो गाइज आप सबके लिए बहुत ही अच्छी न्यूज़ है और आप इसी प्रकार इसको लाइक और शेयर करें जरूर अपने दोस्तों तक। अगर आप चाहते हैं कि आप तक इसी प्रकार से न्यूज़ अपडेट होती रहे तो इसके लिए चैनल को आज ही SBSCRIBE कर लें।
SUBSCRIBE करने के साथ में बेल आइकन को प्रेस करना बिल्कुल भी नहीं भूलना। Thank you so much, आप सबने हमें टाइम दिया। मैं मिलूंगा नेक्स्ट में, तब तक ख्याल रखिएगा। Take care, bye bye.